Kenapa tak tidur lagi, ha?
Hello दोस्तों, Bloody Sunday यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है जय और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को डराने के लिए भूतों की बहुत ही ज़्यादा डरावनी और बेहद ही खौफनाक कहानियाँ लेकर आया हूँ। दोस्तों, जो पहली कहानी है वो मैं आपको इन्हीं के पॉइंट ऑफ व्यू से सुनाऊंगा और ये कहानी इन्होंने मुझे Instagram के थ्रू शेयर किया है। भाई ने अपना नाम बताने के लिए मना किया है तो हम इनका नाम गौरव रखते हैं। चलिए कहानी की तरफ आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको जिस घटना के बारे में बताने जा रहा हूं वो घटना मेरे मामा के साथ लगभग 40 से 45 साल पहले घट चुकी है। तब उनकी शादी भी नहीं हुई थी और वे डरावनी बातों में विश्वास नहीं करते थे जब तक कि उनके साथ ये डरावनी घटना घटित नहीं हुई थी। एक बार मेरे मामा ने पुणे, यानी भारत के महाराष्ट्र में एक शहर है पुणे, अपनी येजदी बाइक, उनके पास येजदी बाइक थी, से घूमने का फैसला किया और वे घूम ही रहे थे कि उन्होंने देखा कि रात होने लगी है और ये वक्त घर जाने का है। फिर उन्होंने घर वापस जाने के लिए बाइक मोड़ ली और घर की तरफ तेजी से जाने लगे। जब वे घर की तरफ जा रहे थे तब वे एक शमशान घाट के पास से गुजरे। तभी अचानक उन्हें महसूस हुआ कि उनके पीछे की सीट पर कोई तो बैठा है और उन्हें उसने पीछे से कसकर पकड़ लिया है। वे बहुत बुरी तरह से डर गए थे और चिल्लाने की कोशिश करने लगे, लेकिन चिल्ला नहीं पा रहे थे और उन्हें किसी की शैतानी हंसी सुनाई दे रही थी। फिर भी उन्होंने आराम से बाइक चलाई और जल्द ही वो गांव में अपने घर की तरफ पहुंच गए। तभी रास्ते में उनके एक दोस्त ने उनसे पूछा कि अरे, तुम्हारी पिछली सीट पर यह खूबसूरत लड़की कौन बैठी है? वो बहुत ही खूबसूरत है। अब मेरे मामा बहुत ही डर गए थे। उन्हें लगा कि ये उनका आखिरी दिन है। तभी अचानक से उन्हें एक विचार आया और वे अपनी बाइक एक मंदिर की तरफ ले गए जो कि थोड़ी दूरी पे था। जैसे ही वे मंदिर के पास गए तब उन्हें एहसास हुआ कि वो जो कोई भी है उनकी पीछे सीट पर बैठा हुआ था, अब वो वहां पर नहीं है। तभी उन्होंने किसी की चिल्लाने की आवाज भी सुनी। फिर थोड़ी देर बाद वे अपने घर की तरफ वापस चले गए। कई सालों बाद उन्होंने इस घटना के बारे में हम सभी को बताया कि इस घटना से वो कितना डर गए थे। बाद में मेरे मामा को एक चौंकाने वाली सच्चाई का पता चला कि जिस बाइक, येजदी बाइक से मेरे मामा पुणे गए थे, उस बाइक का पहले एक्सीडेंट हो गया था और उसके मालिक की उस घटना में दर्दनाक मौत हुई थी, जिसके बाद से वो बाइक भूतिया हो गई थी। उन्होंने बताया कि उनके दोस्त ने भी उनको इस बाइक का इस्तेमाल करने से मना किया था, लेकिन उन्होंने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया है।
और वे उन पर हंसने भी लगे थे। लेकिन अगर वो बाइक भूतिया थी तो वो खूबसूरत लड़की कौन थी, जिसके बारे में उनके दोस्त ने उन्हें बताया था कि उनके पीछे कोई खूबसूरत लड़की बैठी है। दोस्तों, यहाँ से ये स्टोरी खत्म होती है और अब अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। ये कहानी मेरे एक अंकल की है, जिनका एक बार एक तूफानी रात में एक बड़का भूत से सामना हुआ था। मेरे चाचा एक दर्जी हैं और उनकी दुकान हमारे घर के सामने ही है। वैसे तो वो अब सिलाई नहीं करते, ये कहानी तब की है जब वो सिलाई करते थे। उनकी दुकान पर एक अंकल काम करते थे जिनका नाम जोधराज था। वो वहां पार्ट टाइम जॉब करते थे। वो अंकल हमारे गांव के नहीं थे, बल्कि वो हमारे ही पास से एक गांव से आते थे। चूंकि उनका गांव इतना संपन्न नहीं था और वो हमारे पास ही के एक जिले के विश्वविद्यालय में पढ़ते थे, वो अपने खाली समय में हमारे ही गांव में दर्जी का काम करते थे, क्योंकि एक तो उनके गांव में इतनी अच्छी व्यवस्था नहीं थी, अर्थात नौकरी की, और दूसरा इससे वो अपनी पढ़ाई के लिए भी थोड़े पैसे कमा लेते थे। उनको हमारे गांव से अपने गांव जाने में लगभग 45 मिनट का समय लगता था और वो अपने गांव पहुंचने के लिए सड़क से जाते थे। ये कहानी उन्होंने ही मुझे सुनाई थी कि एक बार हमारे यहाँ बहुत तेज तूफान आया था और उसके साथ रह रहकर बारिश भी हो रही थी। आसमान में बिजली भी कड़क रही थी। उस दिन तूफान थमने का नाम ही नहीं ले रहा था। चूंकि अंकल शाम के समय अपने घर जाते थे, पर उस दिन तूफान के कारण उन्होंने सोचा कि थोड़ी देर बाद जब ये शांत हो जाएगा तब अपने घर चला जाऊंगा, पर तूफान नहीं रुका। मेरे चाचा उनसे बोले कि जोधराज, आज यहीं रुक जा, तूफान बहुत तेज है, आज यहीं दुकान में सो जा, कल अपने घर चले जाना। पर उन्होंने कहा कि नहीं भाई साहब, मैं चला जाऊंगा, इतना भी तेज नहीं है तूफान, और घर में मम्मी पापा भी परेशान होंगे। चाचा बोले कि ठीक है, पर अगर रुकना हो तो रुक जाना। पर जोधराज अंकल अपने घर के लिए निकल गए। उनके निकलते ही तूफान और तेज हो गया और बहुत तेज रुक रुक कर बरसात भी हो रही थी। कहीं दूर जंगल में सियारों की आवाजें आ रही थी। अंकल एक स्थान पर जाकर रुके। वहां पर दो रास्ते थे, दोनों ही गांव को जाते थे, पर सड़क वाला रास्ता थोड़ा लंबा था, लेकिन जंगल वाले रास्ते जल्दी गांव पहुंच जाऊंगा, यही सोचकर उन्होंने जंगल वाला रास्ता पकड़ लिया। उनके पास एक टॉर्च थी जो भी मर मर के ही रोशनी दे रही थी, पर आसमान में कड़क रही बिजली के बदौलत ही रास्ता दिखाई दे रहा था। चलते चलते वो यही सोच रहे थे कि आज रास्ता खत्म होने का नाम क्यों नहीं ले रहा है।
वो चल ही रहे थे कि तभी उन्हें रास्ते में एक आदमी दिखाई दिया। उन्होंने सोचा कि ज़रूर गाँव में जा रहा होगा। चलो, सफ़र का साथी तो मिला। पूछता हूँ। इतना सोचकर वे उसके पीछे जाने लगे। उन्होंने गौर किया कि वो आदमी एक पैर से लंगड़ा के चल रहा था। साथ ही उसका सर रास्ते के बाईं ओर जंगल के पेड़ों की तरफ़ था और उसकी गर्दन नीचे की ओर झुकी हुई थी। उसको एक विचित्र आदमी कहना ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि उसकी हरकतें किसी भी तरीके से सामान्य इंसान से नहीं मिल रही थी। ये सब अंकल ने उसके व्यवहार में पाया। अंकल उसके पीछे पीछे चल रहे थे और उसे कड़कती बिजली के माध्यम से ही समझ पा रहे थे। उन्हें जिज्ञासा हुई कि ये आखिर कौन है। शायद गाँव से ही तो नहीं है। चल के देखा जाए। उन्होंने अपनी टॉर्च चालू की ताकि उसका चेहरा देख सके। वे जैसे ही उसके पास गए और उससे पलटने को कहा, वैसे ही उनकी टॉर्च बंद हो गई और एकदम से बिजली कड़क उठी। बिजली की रोशनी में उन्होंने उसका चेहरा देखा और वे एकदम से दूर जा गिरे। उनका शरीर मानो लकवाग्रस्त हो गया हो। उन्होंने देखा कि अब तक जिसे वो गाँव का ही कोई आदमी समझ रहे थे, वो उनका भ्रम था, क्योंकि ये तो कुछ और ही था। उसकी आँखों की जगह दो बड़े बड़े छेद, मानो जैसे किसी ने दोनों आँखों को निकाल के बड़ा सा छेद कर दिया हो। उसका जबड़ा अपनी जगह से अलग होके एक तरफ़ लटका रहा था। उसमें से दांत साफ़ दिखाई दे रहे थे, पर दांत भी ऐसे थे कि काट ले तो सारा शरीर का मांस एक पल में निकाल दे। ये तो एक बड़का है, पर ये कैसे? ये सब तो बकवासें होती हैं। पर धीरे धीरे वो उनकी तरफ़ ही बढ़ रहा था। हर पल बिजली कड़कती और वो उनके पास आ रहा था। अंकल का हाल खराब था और उनकी जीभ हलक में अटक गई। वो एकदम ज़ोर से आगे बढ़ता है और अंकल के बिल्कुल पास आके गायब हो जाता है। अंकल थोड़ी देर बेसुध इधर उधर देखते रहे और थोड़ी देर बाद उठे और तेज़ी से अपने गाँव की तरफ़ भागे। वो इतना तेज भागे कि अपने घर जाके रुके और हाँफते हाँफते ही बेहोश हो गए। सुबह जब उनकी आँख खुली तो वे एकदम से चीखे, बड़का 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 वे भूत होते हैं जो जंगल में रहते हैं और किसी जॉम्बी की तरह चलते हैं। एक बार कोई इन्हें देख ले तो ये उसे ज़िंदा नहीं छोड़ते हैं। ये अपने को देखने वाले के शरीर को चीर फाड़ कर रख देते हैं और उसे हड्डी सहित खा जाते हैं। ये बात उन्होंने मुझे बताई थी तो मैं बहुत ज़्यादा डर गया था। उसके बाद उन्होंने कभी भी उस जंगल का रास्ता नहीं चुना और अब वो उस गाँव में भी नहीं रहते हैं, क्योंकि उनकी एक बहुत अच्छी जॉब लग गई है।
उस दिन जोधराज अंकल कैसे जिंदा बचे ये तो वे भी नहीं जानते हैं, पर शायद उन्हें उनके कुल देवता ने ही बचाया है, क्योंकि वे हमेशा ही अपने पास उनकी माला रखते हैं। तो दोस्तों, ये कहानी यहाँ पर ख़त्म होती है। आइए अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, क्या हो यदि आपके पास बहुत सारे जानवर जैसे भेड़, बकरी और कुत्ते हों जो आपके बाड़े में बंधे हुए हों और आप चैन की नींद सो रहे हो, पर जब आप सुबह उठते हैं और बाहर जाकर देखते हैं तो आप देखते हैं कि आपके सारे जानवर मरे पड़े हैं, और सिर्फ मरे हुए ही नहीं बल्कि बहुत ही रहस्यमय तरीके से मरे हुए, जैसे कि उनके शरीर पर किसी तरह का घाव नहीं होना, बल्कि उनके शरीर पर एक गड्ढे का होना और उनके शरीर में से सारे खून का गायब होना। आज हम एक ऐसी घटनाओं को अंजाम देने वाले एक रहस्यमय जीव के बारे में जानेंगे। बहुत समय पहले भारत के उत्तरी पूर्वी राज्य मणिपुर से किसी विचित्र जानवर की हमले की खबरें आ रही थी। कहा जा रहा था यह शिकारी जानवर लोगों के पालतू जानवरों को अपना शिकार बना रहा था और एक ही रात में कई सारे पालतू जानवर जैसे कि कुत्ते, बिल्ली, मुर्गी और भेड़ बकरियों को मारकर खा रहा था। हाल ही में उसकी इंसानों पर हमला करने की खबरें भी आ रही थी। कुछ लोगों के अनुसार यह जानवर सिर्फ रात के अंधेरे में शिकार करता था और हमला करने के बाद फुर्ती से गायब हो जाता था। कहा जा रहा था कि यह जानवर एक ही रात में सैकड़ों जानवरों को मौत के घाट उतार देता था और इसीलिए कुछ लोग इस जानवर की तुलना पश्चिम के चुंपा गाबरा से कर रहे थे। चुंपा काबरा यानी कि बकरियों का खून पीने वाला। दोस्तों, नब्बे के दशक में इस जानवर की दहशत पूरे अमेरिका और साउथ अमेरिका में फैल चुकी थी। चुंपा काबरा नामक ये जानवर रातों रात सैकड़ों जानवरों को मारकर उनका खून पी जाता था। गवाहों के अनुसार चुंपा काबरा तीन से चार फीट ऊंचा एक जानवर था जिसके शरीर पर बाल नहीं थे और इसकी त्वचा खुरदुरी थी। इसके चेहरे पर दो बड़ी बड़ी आंखें थी जो रात के वक्त लाल या पीले रंग से चमकने लगती थी और इसके जबड़े में कई नुकीले दांत थे जिनकी मदद से ये अपने शिकार को दबोच लेता था और अपने नुकीले दांतों से बने गड्ढों से अपने शिकार का सारा खून पी जाता था। इसीलिए चुंपा काबरा के चंगुल में फंसे शिकारों के शरीर से खून की एक बूंद नहीं मिलती थी। कहा जाता है कि चुंपा काबरा के पिछले पैर बड़े और शक्तिशाली थे जिनकी मदद से वो तेजी से दौड़ करता था या फिर लंबी छलांगें लगा सकता था। पूरे अमेरिका में कई लोगों ने चुपा काबरा को देखे जाने का दावा किया था और करीबन 25 सालों तक ये जीव चर्चा का विषय बना रहा।
कुछ लोगों को तो ये भी कहते हैं कुछ लोग कि चुपाकाबरा नामक ये विचित्र जानवर इस दुनिया का था ही नहीं, बल्कि एक परग्रही जीव यानी एलियन था, क्योंकि चुपाकाबरा का हमला होने से पहले लोगों को उसके हमला किए जाने वाले इलाके से कई यूएफओ भी नजर आते थे। ऐसे में मणिपुर के कुछ लोगों का मानना था कि उनके राज्य में भी चुपाकाबरा अपना कहर बरसा रहा है। मणिपुर के विष्णुपुर और नियाली नामक इलाके में जानवरों की रहस्यमयी मौतें हो रही थी और इसीलिए मणिपुर राज्य में डर और दहशत का माहौल बना हुआ था। लोग सारी रात जागकर घरों के बाहर पहरा दे रहे थे और इस रहस्यमय जीव को ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। सरकारी अधिकारियों के अनुसार ये काम किसी छुपा काबरा का नहीं बल्कि कुछ भूखे भेड़ियों का था। तो आई होप गाइज आपको ये फैक्ट जानकर अच्छा लगा होगा। तो अभी आगे अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। ये बात तब की है जब मैं अपने कॉलेज की छुट्टियों पर अपने गांव में गया हुआ था। मेरे परिवार में कुल छह लोग हैं। गांव में हमारे घर में मैं अपने दादा दादी के साथ ही सोता था। गांव में रहने वाले लोग जल्दी ही जग जाते हैं और सुबह सुबह ही काम करने के लिए अपने खेतों की तरफ चले जाते हैं। मेरी दादी सुबह पाँच बजे ही उठ जाया करते थे और वो मुझे भी उठा देती थी, इसीलिए मेरी रोज सुबह जल्दी जल्दी उठने की आदत बन गई थी। मैं उस सुबह उठकर रोजाना व्यायाम करता था, उसके बाद मैं पढ़ाई करता था। एक दिन की बात है, जब मैं बहुत थका हुआ था तो मैं जल्दी सो गया था। रात के लगभग तीन बजे मेरी आंख खुली। आज मैं काफ़ी जल्दी उठ गया था, तो मैंने सोचा कि अब जब उठ ही गए हैं तो क्यों ना पढ़ लिया जाए, पर पढ़ने से पहले कुछ व्यायाम कर लें ताकि सुस्ती भी उड़ जाएगी और पढ़ाई में मन भी ज़्यादा लगेगा। तो मैं अपनी छत पे चला गया और इधर-उधर टहलने लगा। उस समय ठंड बहुत थी और कोहरा भी था, दूर-दूर तक घोर सन्नाटा था। छत पर टहलते हुए मैंने देखा कि सामने वाले घर की छत पर एक आदमी या यूं कहें एक साया खड़ा था। साया इसीलिए क्योंकि कोहरे की वजह से वो साफ नहीं दिख रहा था। वो घर मेरे घर से कुछ पचास कदम की दूरी पर था। मैंने उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि गांव में लोग जल्दी ही जग जाते हैं, इसीलिए शायद ये भी मेरी ही तरह जल्दी जग गया होगा और अपनी छत पर टहल रहा होगा। मैं तो व्यायाम करने लगा। व्यायाम करते हुए मैंने देखा कि वो आदमी या यूं कहें कि वो साया जैसे पहले था वैसे ही अब बस मेरी तरफ मुंह किए खड़ा था। मुझे अब थोड़ा अजीब लगने लगा। मैंने सोचा चलो उसे आवाज लगाई जाए। मैंने कहा, कैसे हो भाई? पर उधर से कोई जवाब आना तो दूर की बात, वो आदमी तो अपनी जगह से हिला भी नहीं।
मुझे उस पर बहुत गुस्सा आया और मैंने उस पर ध्यान देना बंद कर दिया और अपनी एक्सरसाइज करने लगा। तभी हवा में अचानक से ठंड पहले से और ज़्यादा बढ़ गई थी। मैंने सोचा नीचे घर में जाया जाए। तो जैसे ही मैं अपने घर में जाने लगा, मैंने देखा कि उस आदमी का कद अचानक से बढ़ने लगा है। उस आदमी को उस समय आदमी समझना सबसे बड़ी मूर्खता थी। वो धीरे धीरे एक घर जितना बड़ा हो गया था। उस समय मेरे पैर जैसे जम ही गए थे। उस समय मैं खुद को कोसने लगा कि मैं ऊपर आया ही क्यों, अब मैं नहीं बचने वाला। डर से मैंने अपनी आंखें बंद कर ली। थोड़ी देर बाद मैंने अपनी आंखें खोल के देखा, पर वहां कोई भी नहीं था। मैं तेजी से नीचे आया और कंबल ओढ़कर सो गया। सुबह मैंने ये बात अपने घर वालों को बताई तो किसी ने भी मेरा विश्वास नहीं किया, सिवाय मेरी दादी के। उन्होंने कहा कि वो एक छलावा था और छलावा बहुत ही खतरनाक होते हैं। तेरी जान इसीलिए बच गई क्योंकि तेरे गले में ये माता रानी का रक्षा कवच था। दोस्तों, तब मुझे याद आया कि ये तो मैंने थोड़े दिन पहले ही अपने गले में बांधा था। भगवान ने ही उस दिन मेरी जान बचाई। आई होप गाइस आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, अब अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। ये कहानी एक आदमी की कल्पना पर आधारित है। इसमें एक आदमी होता है जो सही से सो नहीं पा रहा होता है, जिस कारण वो एक ऐसी कल्पना के चक्कर में फंस जाता है जो उसको वास्तविकता से परे कर देती है। और फिर उस दुनिया जिसमें उस आदमी की कल्पना चलती है, वहां से कोई तो आता है। एक रात आप अपने पलंग पर बैठे हो, आपको नींद नहीं आ रही हो और आप अब पलंग से उठ करके अपने पैर जमीन पर रखकर पलंग पर बैठ चुके हो। आप अपने मन में कुछ सोच रहे हो कि मुझे रोज तो जल्दी नींद आ जाती है और आज क्या बात है कि नींद ही नहीं आ रही है। आपको रात में अपने कमरे की लाइट्स बंद करके सोना पसंद है। आप पलंग पर बैठे हुए हो, घड़ी की ओर देख रहे हो, पर अंधेरे की वजह से समय कितना हुआ है इस बात का पता भी नहीं चल पा रहा है। अंधेरे में आपको केवल घड़ी के टिक टिक करने की आवाज सुनाई दे रही है। आप अब खुद पर गुस्सा करने लगे हो कि मुझे नींद नहीं आ रही है, मुझे कल जल्दी उठना है, पर कोई फायदा नहीं, आपको बिल्कुल नींद नहीं आ रही है।
अब आप अपने पलंग से उठकर अपने कमरे की खिड़की की ओर जाते हैं। खिड़की खोलकर आप बाहर की ओर देख रहे हैं। आज पूर्णिमा की रात है। चाँद की रोशनी कम है, क्योंकि बादल चाँद को घेरे हैं। बाहर का मौसम ठंडा है। बाहर झींगुरों की आवाज़ आ रही है। आपके कमरे की खिड़की के सामने एक स्ट्रीट लाइट चल रही है, जिसका प्रकाश आसपास के एक छोटे से क्षेत्र को घेरे हुए है। बाहर हवा चल रही है, ठंडी हवा जो आपके शरीर को सुई की तरह स्पर्श कर रही है। मौसम सर्दी का है। चारों तरफ़ अंधेरे से बहती हुई ठंडी हवा और झींगुरों की आवाज़ के सिवा कुछ नहीं है। धीरे धीरे आप आसपास के माहौल को समझ पा रहे हैं। अब माहौल में कोई और भी आ रहा है, जिसे आप साफ़ तौर से महसूस कर पा रहे हैं। आपको किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दे रही है, पर यह आवाज़ बहुत धीमी है। कौन हो सकता है वहाँ? आपके अंतर्मन में यह सवाल उठ रहा है। अब आप अपनी नज़रों को चारों ओर माहौल में घुमाकर उस आने वाले को देखने का प्रयास कर रहे हैं, पर आपको नहीं पता कि वो आने वाला किस ओर है। धीरे धीरे ठंड बढ़ने लगी है। ठंड के कारण आप खिड़की को बंद करने जाते हैं कि तभी आपकी नज़र स्ट्रीट लाइट के पास एक कोने की तरफ़ जाती है। हवा और तेज हो गई है। झिंगुरों की आवाज़ बंद हो गई है। उस कोने के पास कोई तो खड़ा है, पर कौन है वो? सवाल आपके अंदर उठ रहा है। उस जगह तक स्ट्रीट लाइट का प्रकाश नहीं पहुँच पा रहा है। आप बेसब्र हैं कि आखिर कौन हो सकता है वो। आपकी नज़र स्ट्रीट लाइट की ओर जाती है, जो अब जल बुझ रही है। धीरे धीरे स्ट्रीट लाइट पूरी तरीके से बंद पड़ जाती है। चारों ओर घुप अंधेरा। पर आप किसी के धीरे धीरे चलने की आवाज़ को सुन सकते हैं। बादल के हटते ही प्रकाश फैल जाता है। पर आपकी नज़रें तो एक आठ फुट लंबे आदमी की ओर गड़ चुकी हैं। वो आदमी स्ट्रीट लाइट के ठीक नीचे खड़ा आपको देख रहा है। क्या है ये आपके मन में आया हुआ सवाल? वो आपको देख के एक बड़ी सी भयानक सी मुस्कान देता है, जिसका आपको पता उसके मुँह को देखकर पता चलता है, जो बहुत ही ज़्यादा खुला हुआ है। उसकी मुस्कान किसी को भी डराने के लिए पर्याप्त है, पर जैसे ही आप उसकी आँखों में देखते हैं तो आपको केवल अंधेरे के सिवा कुछ नहीं दिखता। अब आप उसको ज़्यादा देर तक नहीं देख सकते, क्योंकि आपका दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा है, जिसका कारण वो डरावना शख्स है। आप केवल आखिरी बार उसकी ओर देखते हैं, पर ठीक उसी वक्त उसका मुँह खुलता है, जिसके अंदर खूब सारे नुकीले दांत हैं।
वो समझ चुका है कि आप उससे पूरी तरह से डर चुके हैं। अब वो आपकी ओर बढ़ता है। उसका मुंह अभी भी खुल रहा है, जो केवल आपके लिए। अब आप समझ गए कि वो आपको खाने आ रहा है। आपके पैर जम गए हैं और आप हिल भी नहीं पा रहे हैं। आपका दिल इतना तेजी से धड़क रहा है कि बस अब किसी भी वक्त ये अपनी चरम सीमा पर पहुंच जाएगा, मतलब कि ये रुकने वाला है। आप एक आखिरी बार उस शख्स की ओर देखते हैं और फिर आप तेजी से अपनी खिड़की बंद कर देते हैं। अपनी पलंग की रजाई में जाकर छुपने का प्रयास करते हैं। भगवान कौन है ये? नरक से भी डरावना। आपकी खिड़की पर खटखटाने की आवाज आ रही है, जो बेशक हवा की नहीं बल्कि उसी की है। आप अब किसी भी वक्त मर सकते हैं, ऐसा आपके मन में उठ रहे कई सारे खौफनाक ख्याल हैं। धीरे धीरे आपको नींद आ जाती है। अगली सुबह जब आपकी आंख खुलती है तो आप अपने आसपास देखते हैं, पर देखने से ऐसा नहीं लगता कि आप सच में वास्तविक दुनिया में हो। कोई तो है जो आपको उठाकर अपने साथ ले जा रहा है। आई होप गाइज आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी, और अगर आप ऐसी स्टोरीज को पसंद करते हो तो कमेंट करके बताइएगा। ये स्टोरी सिर्फ आपके लिए बनाई गई है ताकि आप पर्सनली फील कर सकें और एक्सपीरियंस कर सकें। खैर दोस्तों, अब अपनी अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। ये घटना मेरे साथ नहीं बल्कि मेरे पति जॉन, जो अब इस दुनिया में नहीं है, उनके साथ हुई थी जब वो 16 साल के थे। उन्नीस सौ बानवे में उनकी माँ मैरी, जिनके पति का कुछ वर्षों पहले ही स्वर्गवास हो गया था, उन्होंने टॉम नाम के व्यक्ति से दोबारा शादी कर ली थी। वे East Lake Ohio, America USA में एक जगह है, उस घर में रहने के लिए चले गए थे। उस घर के अंदर तीन कमरे थे। मैरी के पहले पति चक के पास बहुत सारी निजी संपत्ति थी जो अब मैरी के पास आ चुकी थी। इनमें से एक जर्मनी के ब्लैक फॉरेस्ट की एक सुंदर बलूत पेड़ की बनी मेंटल क्लॉक थी। वो उस घड़ी को बहुत ही पसंद करता था। वो हमेशा उस घड़ी की बहुत ही अच्छे से देखभाल करता था ताकि वो घड़ी हमेशा चलती रहे। एक बार जब वो बीमार हुआ तो उसने कहा कि उसके मरने के बाद वो मैरी उस घड़ी की बहुत ही अच्छी तरीके से देखभाल करे ताकि वो कभी भी बंद ना हो। अगर उसने ऐसा नहीं किया तो वो मरने के बाद दोबारा जिंदा होकर उसको परेशान करने के लिए आएगा।
वे अपने नए घर में रहने के लिए घरेलू सामान को सेट करने लगे। तब जॉन, जो कि 16 वर्ष का है, उसकी बहन बेथ बारह वर्ष की थी। कुछ समय के लिए मैरी और जॉन उस घड़ी को चालू रखने के लिए उसमें चाबी घुमाते थे। इसके अलावा वे घर का सामान अच्छे तरीके से जांच रहे थे और घर के अंदर नया नया सामान ला भी रहे थे, जैसे कि नया फर्नीचर। इसके अलावा जॉन और बेथ स्कूल में भी जा रहे थे और नए नए दोस्त भी बना रहे थे। इस घर में रहते हुए उन्हें एक साल भी नहीं हुआ था कि उन्होंने घड़ी को चाबी देना बंद कर दिया। ये घड़ी दिखने में बहुत ही अलग थी। इसके चारों ओर सुंदर लकड़ी का काम हुआ था और इसके मुंह के दोनों तरफ फूल और पक्षी सजे हुए थे। इस घड़ी के नीचे एक पेंडुलम आगे पीछे घूमता था और पेंडुलम के नीचे एक मैपल का पत्ता था। एक दिन जब वे लोग खाना खा रहे थे तब वो घड़ी जोर जोर से बजने लगी, जबकि उसको चाबी भी नहीं दी गई थी। उन्हें लगा कि ये बस एक संयोग है, ऐसा समझकर उन्होंने इस बात को नजरअंदाज कर दिया। लेकिन फिर भी वो घड़ी हर बार एक ही समय पर बजती थी। फिर इस बात का पता लगाने के लिए जॉन और टॉम ने इसकी जांच करना शुरू कर दिया कि कहीं इसमें कुछ मैकेनिकल सिस्टम तो नहीं है जिसे इन्होंने नज़रअंदाज कर दिया हो। उन्हें इसमें कोई मैकेनिकल सिस्टम नहीं मिला। उसके बाद भी उन्होंने इस घड़ी में चाबी नहीं दी, क्योंकि चाबी घर में कहीं गुम हो गई थी और वे इस बात का पता नहीं लगा सके कि वो कहाँ गुम हो गई है। अभी भी उनके पास कुछ ऐसे बक्से बचे हुए थे जिन्हें पैक नहीं किया गया था, क्योंकि उन्हें रखने के लिए उन्हें कोई अच्छी जगह नहीं मिल रही थी। घड़ी पूरे दिन बंद रही। अगले दिन सुबह के करीब दो बजे वो दोबारा से बजने लगी, जिससे वे काफी निराश और कंफ्यूज हो गए थे। उन्हें लगा कि इस घड़ी को हम अलमारी के एक बक्से के अंदर रख देते हैं, जिससे ये घड़ी बजना बंद हो जाएगी। लेकिन फिर भी ये घड़ी हर एक घंटे में एक ही समय बजती रही। मैरी इससे काफी परेशान होने लगी थी। उसने सोचा कि ये उसके मरे हुए पति चक का भूत होगा, क्योंकि उसने कहा था कि अगर उन्होंने इस घड़ी का अच्छे से देखभाल नहीं किया तो वो उन्हें परेशान करने के लिए दोबारा आएगा। जॉन ने इस बात को बेतुका माना। जॉन ने इस बात पर विश्वास नहीं किया कि कोई चीज भूतिया भी हो सकती है। उसके बाद उन्होंने उस घड़ी का पेंडुलम निकालकर उसे अलमारी के अंदर एक बॉक्स में रख दिया। उन्हें लगा कि अब घड़ी की परेशानी का हल हो गया है, लेकिन थोड़ी ही देर बाद दोबारा वो घड़ी बजने लगी थी। उन्हें इस बात पर विश्वास नहीं हुआ। फिर जॉन ने उस घड़ी को अलमारी के उस बक्से में से बाहर निकाला, ये देखने के लिए कि हमने तो उस घड़ी के पेंडुलम को हटा दिया था, फिर भी वो घड़ी टिक टिक कैसे कर रही है।
पर जिस भाग के ऊपर पेंडुलम लगाया हुआ था, वो आगे पीछे टिक टिक कर रहा था। फिर जॉन ने उन सभी लोगों को ऐसा होते हुए दिखाया। मैरी अब बहुत ही दुखी हो चुकी थी। अब मैरी इस घटना को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। उस घड़ी ने उसे दुखी करना शुरू कर दिया था, क्योंकि वो उसके पति चक की याद दिलाती थी। साथ में इस बात ने भी उस सबको निराश कर दिया था कि ये घड़ी सच में भूतिया है। फिर उन सभी लोगों ने निर्णय किया कि हमें इस घड़ी को बेच देना चाहिए। लगभग एक सप्ताह के अंदर ही उन्होंने इस घड़ी को बेच दिया। जॉन और मैरी मुझे बताते थे कि उन्हें इस बात पर आश्चर्य होता है कि वो घड़ी उनके घर से जाने के बाद भी अभी भी उसी तरह बजती रहती है क्या, जैसे उनके घर में बजा करते थे, या फिर इसके जाने के साथ ही चक भी चला गया। उन सभी को विश्वास था कि वो घड़ी एक भूतिया घड़ी थी। उसके बाद उन्होंने उस मेंटल क्लॉक के बारे में कुछ भी कभी भी नहीं सुना और ना ही वे उसके बारे में कभी सुनना चाहते थे। कुछ चीजों को अकेला छोड़ देना ही अच्छा होता है। दोस्तों, आज मैं आपको जिस अजीब और बेहद डरावने अनुभव के बारे में बताने जा रहा हूं, वो अनुभव मेरे चाचा और उनके दोस्तों के साथ कई सालों पहले हुआ था। मेरे चाचा और उनके दोस्त महाराष्ट्र का दौरा कर रहे थे। मेरे चाचा बिल्कुल भी भूतों की बातों पर विश्वास नहीं करते थे। जब वे कोंकण महाराष्ट्र का क्षेत्र है भ्रमण कर रहे थे, तब वे सभी लोग एक दूसरे से बात करने में व्यस्त थे और उन्हें पता भी नहीं चला कि एक दूसरे से बातें करते करते कितना समय हो गया है और थोड़ी देर बाद रात भी होने वाली थी। फिर उन सभी लोगों ने वहां पर रुकने का फैसला किया, लेकिन उनमें से एक दोस्त ने कहा, हम सभी लोग यहां पर नहीं रुकते हैं, यहां पर बहुत ही घना जंगल है और हमारे चारों तरफ कब्रिस्तान है और आज पूर्णिमा की रात भी है। इस समय रात को बुरी आत्माएं निकलती हैं, यहां पर रुकना ठीक नहीं होगा। बाकी के चार लोग उस पर हंसने लगे कि भाई तुम अभी भी ऐसी बातों पर विश्वास करते हो, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। उसके बाद उन्होंने अपनी कार को सड़क के एक तरफ रोक दिया और खाना खाने की तैयारी करने लगे। तभी उन्होंने एक अजीब सी आवाज सुनी कि कोई किसी अजीब भाषा में कुछ बोल रहा है और जोर जोर से एक शैतानी आवाज में मंत्र बोल रहा है और हंस रहा है। उन्होंने कुछ ऐसा देखा कि जिसकी वजह से उनके दिल की धड़कन बढ़ गई और वो बहुत घबरा गए थे और उनकी घबराहट के कारण उनकी आवाज अंदर ही दब गई थी और वे सभी लोग बोल भी नहीं पा रहे थे। उन्हें डर के कारण बहुत पसीना आने लगा था।
उन सभी लोगों ने देखा कि चार या पांच लोग, जो कि सभी भूत थे, वे एक जुलूस निकाल रहे थे और एक शैतानी मंत्र गा रहे थे। वे एक मरे हुए आदमी का शव, वो मरा हुआ व्यक्ति भी भूत था, उसके शव को अपने ऊपर रख के जा रहे थे। वे सफेद कपड़े पहने हुए थे और वे सभी लोग जोर जोर से हंस रहे थे। मेरे चाचा और उनके दोस्त उनको देखकर अपनी कार के पीछे छिप गए। वे बहुत भाग्यशाली थे कि उनकी कार के शीशे काले रंग के थे, जिसकी वजह से उन सभी लोगों को, यानी कि भूतों को, वे लोग नहीं दिखे। फिर वे सभी लोग वहीं पर सो गए और सुबह होने पर वे सभी लोग उठकर घर की तरफ चले गए। वो डर के मारे सदमे में थे। इस घटना के बाद मेरे चाचा, जो भूतों की बातों में विश्वास नहीं करते थे, उन्होंने कसम खाई कि वो वापस फिर कभी भी उस जंगल की तरफ नहीं जाएंगे और ना ही ऐसी ऊपरी शक्तियों का मजाक उड़ाएंगे। दोस्तों, ये कहानी यहाँ पर खत्म होती है। आइए अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। ये कहानी हमारे गांव की काली चुड़ैल के बारे में है। गांव के लोगों का कहना है कि वो जंगल के किनारे पर बने बरगद के पेड़ पर रहती है और वहां से गांव के बच्चों को देखती रहती है और जो बच्चा उसे पसंद आता है वो उस बच्चे को अपना शिकार बनाने के लिए तैयार रहती है। पर वो चुड़ैल इस गांव में नहीं आ सकती, क्योंकि हमारे गांव में हनुमान जी का मंदिर है और उसे गांव के बाहर उस बरगद के पेड़ पर बांध रखा है। इसीलिए वो चुड़ैल किसी बच्चे का उस पेड़ तक आने का इंतजार करती है और फिर उसे अपने वश में करके मारकर खा जाती है। ऐसा गांव के सभी लोग बोलते हैं। इसीलिए इस गांव का कोई भी बच्चा जंगल के किनारे पर खड़े उस बड़े से बरगद के पेड़ के पास नहीं जाता है। ये सब बातें सोनू शहर से आए अपनी मौसी के लड़के पिंटू से कह रहा था। पिंटू शहर का था और उसे इन सब बातों पर विश्वास नहीं था और वैसे भी ये बच्चे थे दस से बारह वर्ष की उम्र के। पिंटू ने उनसे बोला, हा हा, ये सब झूठ है दोस्तों, गांव के लोग आपको झूठ बोलते हैं। तो सोनू उससे बोला, नहीं, ये सब सच है और हम रात में तुम्हें उस चुड़ैल की आवाज सुना सकते हैं। तो पिंटू बोला, चलो ठीक है, आज शाम हम सभी इसी जगह मिलेंगे और फिर सब मिलकर उस चुड़ैल की आवाज सुनेंगे। ठीक शाम के साढ़े छह बजे पिंटू और सोनू सहित उसी जगह पर बच्चे इकट्ठे हो गए। तब सोनू उनसे बोला, हमें उस चुड़ैल की आवाज यहां सुनाई नहीं देगी, हमें इसके लिए उस पुराने खंडहर के अंदर जाना होगा जो गांव के सबसे आखिरी में है। सभी बच्चे उस जगह गए और वहां जाकर उस चुड़ैल की आवाज सुनने लगे, पर उनमें से किसी को भी उसकी आवाज सुनाई नहीं दी। तब पिंटू बोला, मैंने तो पहले ही कहा था कि गांव वाले बस बच्चों को डराने के लिए उस चुड़ैल की कहानी बताते हैं।
सभी बच्चे बोले कि नहीं, ऐसा नहीं है। रोज वो चुड़ैल रात में हंसती है और सभी से बोलती है कि मेरे पास आओ, मैं भूखी हूँ। ऐसा कहकर सब बच्चे उस जगह से जाने लगे और पिंटू भी उनके साथ साथ उनका मजाक उड़ाते हुए जा रहा था। सब बच्चे आगे थे और पिंटू उनके पीछे पीछे चल रहा था। थोड़ी ही दूर गया होगा कि तभी उसे किसी के हंसने की आवाज आई और किसी ने कहा, <laughs> मेरे पास आओ पिंटू, मैं भूखी हूं। पिंटू ये सुनकर डर गया और कांपने लगा। उसके मुंह से आवाज नहीं निकल रही थी, पर किसी तरह उसने अपने भाई सोनू को आवाज लगाई तो सोनू और बाकी के सभी बच्चे उसके पास दौड़कर आए और बोले, अरे तुझे क्या हुआ, तू कांप क्यों रहा है? वो बोला कि मैंने अभी किसी को मेरा नाम लेते हुए सुना है, क्या तुम सभी ने भी सुना था? सब बच्चे बोले, नहीं, हमने तो कुछ भी नहीं सुना। सभी बच्चे बोले कि हमने तो तुझे पहले ही कहा था कि वो चुड़ैल की कहानी सच्ची है। सबने उसे उठाया और उससे कहा कि चल अब चलते हैं, कहीं वो चुड़ैल हमें देख ना ले। सब बच्चे अपने अपने घर लौट जाते हैं और पिंटू और सोनू भी अपने घर लौट आते हैं। सब कुछ सही था। दोनों बच्चों ने खाना खाया और दोनों फिर सोने को चले गए। पर इधर पिंटू की हालत खराब हो गई थी, उसे नींद ही नहीं आ रही थी। थोड़ी देर बाद उसे किसी की आवाज सुनाई दी। वो जो कोई भी थी उसे बाहर बुला रही थी। पिंटू को बहुत डर लग रहा था, पर पता नहीं क्यों वो उस आवाज की तरफ खींचा चला जा रहा था। वो घर से बाहर निकला और उसने देखा कि सामने एक काले कपड़े पहने एक औरत उसकी ओर अपनी पीठ किए खड़ी थी। वो औरत मन में कुछ गुनगुना रही थी। आसपास का माहौल भी काफी खौफनाक था। चारों तरफ कोहरा छा रहा था और ऐसा लग रहा था जैसे कि पूरा गांव कोहरे में डूब गया था। ठंड बिल्कुल ऐसी थी कि जैसे नंगे जिस्म पर कोई सुई की नोक चुभा रहा हो। आसपास के माहौल में ऐसी आवाजें आ रही थी कि जैसे कई सारे डरावने जानवर आसपास हो, पर कोई दिख नहीं रहा हो। इतने भीषण और खून को जमा देने वाले वातावरण में अच्छे अच्छे सूरमाओं की हालत खराब हो जाए तो ये फिर तो एक छोटा बच्चा था। वो काले कपड़े वाली औरत धीरे धीरे जाने लगी और उसके पीछे पीछे पिंटू भी जा रहा था। वो अपने वश में नहीं था और उस चुड़ैल के साथ साथ बस गांव से होकर उस चुड़ैल के बरगद वाले पेड़ तक जाया जा रहा था। थोड़ी देर बाद वो उस बरगद के पेड़ के पास खड़ा था। उसे होश आया और उसने देखा कि वो अपने घर में न होकर एक बड़े से बरगद के पेड़ के पास खड़ा था। वो डर गया और चिल्लाने लगा, मैं यहां कैसे आ गया? मम्मी पापा आप कहाँ हो? मुझे यहां डर लग रहा है।
हा हा हा, कोई फ़ायदा नहीं। आसपास किसी के ज़ोर से चिल्लाने और हंसने की आवाज़ें आने लगी। पिंटू की हालत काफ़ी खराब हो चुकी थी। उसकी आँखों से आँसू बह रहे थे। वो डर के मारे इधर उधर देख रहा था। तभी उसने देखा कि उस बरगद के पेड़ पर एक काले रंग की सौल ओढ़े एक बूढ़ी औरत खड़ी थी। वो औरत दिखने में काफ़ी भयानक थी और उसके हाथ में कुल्हाड़ी भी थी, जिसे वो अपने एक हाथ में लेकर उसकी ओर देख रही थी और हंस रही थी। वो बोली, आज तो मैं पेट भर के खाऊँगी। गाँव में बहुत दिनों से कोई मेरा शिकार नहीं बना है। हा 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 हा। और हंसकर वो एक झटके से उसके सामने आकर खड़ी हो गई। पिंटू ने उसकी भयानक शक्ल देखी और वो वहाँ से भागने लगा कि तभी उस चुड़ैल ने उसे पकड़ लिया और उसके चेहरे पर अपने बड़े बड़े नाखून फेरने लगी, जिसे पिंटू के गाल पर एक नाखून से हल्का सा कटने का निशान लग गया। फिर धीरे धीरे वो औरत अपनी कुल्हाड़ी को उसकी ओर बढ़ाने लगी और कुल्हाड़ी का एक ज़ोर का वार उस पर दे मारा। तभी पिंटू की आँख खुल गई। वो सपना देख रहा था। थोड़ी देर तक तो उसे यकीन ही नहीं हुआ कि उसके साथ ये सब क्या हो रहा था, पर उसने सपना समझकर सब भुला दिया। वो फ्रेश होने के लिए गया कि तभी चेहरा धोते वक्त उसे शीशे में अपने गाल पर एक नाखून के कट का निशान दिखा। वो समझ गया कि उसके सपने में कोई हकीकत ज़रूर थी। फिर उसी दिन वो और उसकी माँ अपने शहर लौट गए थे। पर पिंटू के साथ जो कुछ हुआ वो एक सपना था या सच, ये पिंटू हमेशा याद रखने वाला था। वो बरगद का पेड़ आज भी वही है और वो चुड़ैल आज भी अपने शिकार का इंतज़ार कर रही है। दोस्तों, ये कहानी यहाँ पर खत्म होती है। आइए अगली कहानी की तरफ़ बढ़ते हैं। यह दूसरी कहानी रामू की है, जो काफी शराब पिया करता था, या यूँ कह लीजिए कि वो शराब पीने का आदी था। उसे उसके गाँव वाले काफी समझाते थे कि भाई शराब मत पिया कर, पर जो आदमी अपने माँ बाप और बीवी की नहीं सुनता था वो भला किसी और की क्यों सुनेगा। गाँव के पास में एक और गाँव था जहाँ से वो अपने लिए शराब लाया करता था। तो ऐसे ही एक दिन की बात है जब वो देर रात शराब पीकर अपने घर लौट रहा था। उसके पास एक शराब की बोतल भी थी जिसे भी वो उसी दिन पीने के लिए लाया था। उसने सोचा कि गाँव के आसपास पीऊंगा तो सभी देखकर मेरा दिमाग खाएँगे, तो उसने एक खेत के अंदर शराब पीने की सोची।
थोड़ी देर बाद वो एक खेत तक पहुँचा और शराब पीने लगा। तभी उसे किसी के मक्का की फ़सल में से निकलकर आने की आवाज़ सुनाई दी। वो थोड़ा नशे में था, पर वो साफ़ तरीके से सुन पा रहा था कि वो आवाज़ उसके सामने वाली मक्का की फ़सल की क्यारी से आ रही थी। वो सोचने लगा कि इतनी रात को कौन है? शायद इस खेत का किसान होगा। चलो, यहाँ से चलता हूँ, वरना वो तो मुझे यहाँ से भगा ही देगा। यही सोचकर वो उस जगह से जाने लगा। पर इससे पहले कि वो वहाँ से जा पाता, उसने देखा कि उस खेत में से एक भयानक सी औरत आकर उसे देखने लगी। वो औरत बड़ी ही भयानक थी और उसकी ओर बढ़ रही थी। ये देखकर रामू वहाँ से तेज़ी से भागा और वो औरत भी उसकी ओर भागने लगी। भागते भागते रामू थोड़ी दूर आया और उसने देखा कि अब उसके पीछे कोई भी नहीं था। वो सोचने लगा कि आज कुछ ज़्यादा चढ़ गई है। मैं भी ना, चलो शुक्र है कि मेरी बोतल सही सलामत है। और वो हंसने लगा। तभी उसे ज़ोर की टॉयलेट लगी और वो एक पेड़ के पास आकर पेशाब करने लगा। पेशाब करते करते जब उसने अपना सर ऊपर घुमाया तो देखा कि वो औरत उस पेड़ पर बैठी थी और उसको बड़े ही डरावने तरीके से देख रही थी और वो एक झपट्टे से उसके ऊपर कूद गए। वो जैसे ही उस पर कूदे, वो नीचे जा गिरा और चिल्लाने लगा। पर वो औरत उसके हाथ से उसकी शराब की बोतल छीन ली और शराब पीने के बाद अचानक वहाँ से गायब हो गई। रामू ये देखकर वहीं बेहोश हो गया। सुबह जब उसे होश आया तो उसने देखा कि उसकी शराब की बोतल वहीं पड़ी थी। उस दिन से उसने कसम खा ली कि अब से शराब नहीं पीऊँगा। टैनिंग लोशन एक महिला की कहानी, यानी एक अर्बन लीजेंड है, जो अपने चेहरे को सुंदर बनाने के लिए टैनिंग बूथ और सनबेड का उपयोग करती है, ताकि उसका शरीर का रंग हल्का या काला भूरा हो जाए। एक युवा महिला थी, जिसकी शादी कुछ ही दिनों में होने वाली थी। उसकी शादी के दिन नज़दीक आ रहे थे और वो सबसे सुंदर दिखना चाहती थी है। इसीलिए उसने शादी से पहले अपने आप को सुंदर बनाने का ठान लिया था। वो महिला अपने घर के पास एक टैनिंग सैलून में गई और सनबेड पर एक घंटा बुक करने की कोशिश की। उस सैलून के कर्मचारियों ने उससे कहा कि वो केवल एक बार में तीस मिनट के लिए टैनिंग करा सकती है। तीस मिनट के बाद उसने शीशे में देखा कि उसका चेहरा अभी भी सुंदर यानी टैन नहीं हुआ था। अगले दिन जब उसने टैनिंग बिस्तर के लिए तीस मिनट और अपॉइंटमेंट लेने की कोशिश की तो उस सैलून के कर्मचारियों ने उससे कहा कि वो केवल एक सप्ताह में दो बार ही टैनिंग करा सकती है। वो महिला दूसरी बार की टैनिंग से संतुष्ट नहीं थी। उस महिला को डर लगने लगा कि इस तरह से तो उसका चेहरा उसकी शादी तक सुंदर नहीं हो पाएगा।
फिर उस महिला ने योजना बनाई कि वो शहर के सभी टैनिंग सैलून में अपॉइंटमेंट बुक कर लेगी और हर सैलून में 30 मिनट तक टैनिंग करवाएगी। उस महिला ने अगले चार दिन एक टैनिंग सैलून से दूसरे टैनिंग सैलून में बिताए। इसके बाद उसका चेहरा थोड़ा सुंदर यानी टैन होने लगा था, लेकिन उसे अभी भी चिंता थी कि उसकी शादी के दिन पास आने लगे हैं और वो अभी तक पूरी तरह सुंदर नहीं हो पाई है। फिर वो एक दुकान में गई और एक अलग प्रकार की ब्रांड के टैनिंग लोशन खरीदी। इस ब्रांड लोशन का केवल वही लोग उपयोग कर सकते थे जिनको एक दुर्लभ त्वचा की बीमारी हो। इस लोशन को प्रकाश के प्रति त्वचा की संवेदनशीलता को बढ़ाने के लिए डिजाइन किया गया था। उस महिला को लगा कि इस ब्रांड के लोशन से उसकी त्वचा बहुत सुंदर सुनहरे रंग की हो जाएगी। फिर उसने उस टैनिंग लोशन को अपने पूरे शरीर पर लगा लिया और फिर इसे सूखने दिया। फिर वो अपने टैनिंग बिस्तर पर सो गए। उस दिन कुछ समय बाद टैनिंग सैलून के कर्मचारियों को हवा में जलने जैसी बदबू आई। जब वे देखने गए तो उन्होंने देखा कि एक टैनिंग बेड में आग लगी है। आग की लपटों को बुझाने के बाद टैनिंग बिस्तर पर उस बेचारी महिला की जली हुई लाश थी। जब उस महिला के मृत शरीर की ऑटोपैसी की गई तो कॉर्नर यानी कॉर्नर जांच अधिकारी ने पाया कि उस महिला के अंदर के अंग अंदर से लेकर बाहर तक पके हुए थे। टैनिंग लोशन और सनबेड दोनों में एक साथ रहने के कारण उसने वास्तव में अपने आप को जिंदा ही आग में जला लिया था। सो आई होप गाइज आपको आज की ये कहानियाँ पसंद आई होंगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही कमेंट में बताइएगा कि आपको कौन सी स्टोरी ज़्यादा पसंद आई। और हाँ दोस्तों, अगर आपके पास भी ऐसी कोई horror story है जो आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हो, इस चैनल के साथ शेयर करना चाहते हो, तो बहुत स्वागत है आपका। आप Instagram पर शेयर कर सकते हैं अपनी स्टोरी, आपकी स्टोरी अगले वीडियो में आ जाएगी। थैंक यू, मिलता हूँ आपसे फिर। अपना ख्याल रखिए, टेक केयर।